मुल्क को बेचा जा रहा है, pakistan फॉर सेल। गाइस ये इस तरह की खबरें उठती हुई आ रही हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स ने ये खबर शाया की है कि pakistan को बेचा जा रहा है। गाइस pakistan को खरीदने वाले भी हमारे अपने कतर और यूएई है। गाइस मैं बताता चलूँ आपको कि हमने अपने एयरपोर्ट्स, हमने अपने बंदरगाहें और इससे अलावा भी बहुत बहुत सारी चीज़ें हमने बेच रखी हैं। तो गाइस ये कब तक चलेगा? गाइस फिर हम यहाँ पर बात करते हैं कि हम मुकाबला करेंगे हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया से, pakistan के असासों को बेचा जा रहा है। अगर मैं बात करूँ कराची port की, कराची port का 85% यूएई को चला जाएगा। कतर और यूएई pakistan के आधे से ज़्यादा चीज़ों को खरीद चुके हैं और मज़ीद हम बेचने जा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
देखिए, ये तो शुरू दिन से मेरे भाई इस मुल्क के साथ एक नादीदा कुव्वतें हैं जो अनदेखे हाथ हैं, जो मुल्क के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि इसकी फाउंडेशन में ही कोई ऐसी एलिमेंट्स है जो जिस जिसको के न, इसको बदख्वाहों की नज़र रखा गई है। एक्चुअली देखिए ना, वोट जो होता है वो पब्लिक के लिए, पब्लिक की सहूलत के लिए, उसकी ईजमेंट के लिए कवानीन बनाए जाते हैं और अवाम से टैक्स लेके उनकी सहूलियात पर ख़र्च किए जाते हैं। बट ये है कि यहाँ पर उल्टा उल्टी गंगा चल रही है कि यहाँ पर पब्लिक को लूटा जा रहा है और जो अशराफिया है इस मुल्क की, जो अरिस्टोक्रेसी है, उसको पाला जा रहा है। ये अजीब सिस्टम है इस मुल्क का कि किसी मुल्क में भी ऐसा नहीं है। आप तो मेरे भाई इस अदारे की बात करते हैं, देखिए वो वो टाइम था जब हमने चाइना को जो लोन दिया, सिंगापुर को, और चाइना ने, बड़े बड़े मुल्कों ने हमसे डिज़ाइन लिए अपनी तरक्की के, और हमने सिर्फ यहाँ पर अशराफिया को पाला है। हमने जो हमारे अदारे हैं वो बिल्कुल इस वक्त तबाह बर्बाद हो चुके हैं। ठीक है जी ना, हमारा देखिए ना, हमारा कोई भी अदारा ऐसा नहीं है जिसको हम कह सकें। देखिए आईएमएफ के क्लच में हम जकड़े हुए हैं और इस वक्त इंडिया जो है वो कहाँ पे जा रहा है, बांग्लादेश की जो जीडीपी है वो कहाँ पे जा रही है, और अब आप हमसाए मुल्कों में देख लें कि हम अफ़गानिस्तान से भी नीचे हमारी करेंसी वो डी वैल्यू होकर नीचे आ चुकी है। तो इससे बड़ी जो है वो बदबख्ती जो है इस मुल्क की क्या हो सकती है कि खाक में बदहन कि ये मुल्क जो है खुदा न खास्ता किसी टूट फूट की तरफ ना चला जाए। तो इनके नेताओं को, लीडरों को चाहिए कि कम अज़ कम अब जो बचा खुचा सिस्टम इसको बचा लें।
पहले के एक दफ़ा इंडिया भी गया था आईएमएफ के पास, लेकिन सर उन्होंने टाइम से पास से सीखा, हम क्यों नहीं सीख पाए? ये हमारे तकरीबन 22-25 दफ़ा हम तो जा पाए, चले गए हैं आईएमएफ के पास, हम क्यों नहीं सीख रहे, हम किस चीज़ का वेट कर रहे हैं?
जी वेरी मच, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। देखिए इसका जवाब ये है कि हम, मैं कानून का तालिब इल्म हूँ, ठीक है जी। आप देखिए कि इंडिया क्यों इंडिया क्यों निकल आया है, वहाँ पर आप सिस्टम देख लें, हमारे दीवार के उस साइड पे इंडिया बसता है। उन्होंने अब कभी भी जमहूरियत या पॉलिटिकल सिस्टम को डीरेल नहीं होने दिया। वहाँ पर कभी भी नादीदा कुव्वतें या जिसने को खलाई मखलूक कहते हैं वो कभी भी आकर जो है वो मुदाखलत सियासत में नहीं करती। हर अदारा अपना काम करता है, मिलिट्री अपना काम करती है, ब्यूरोक्रेसी अपना काम करती है, एस्टैब्लिशमेंट अपना काम करती है, पार्लियामेंट अपना काम करती है। इधर हमारा कोई कोई काम अपना काम किसी दूसरे के जो है वो कामों में टांग अड़ा के करता है, ठीक है जी। ना मिलिट्री अपना यहाँ पर हक अदा कर रही है, ना जुडिशरी इस तरफ देख रही है। अब देखिए आप इलेक्शन का मसला है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा नाइन्टी डेज़ में इलेक्शन करा दें, हमारे जो है टस से मस नहीं हो रहा इलेक्शन कमीशन, ठीक है जी।
सिक्स मंथ मजीद एक्सटेंड हो गया,
और आज देखिए सबसे बड़ी बात बदबख्ती क्या है, फिर मैं वो बात करूँगा कि जो कानून का आइन का आर्टिकल कहता है, आइन हमारा तिहत्तर का आइन ये कहता है कि तमाम अदारे in act and aid with Supreme Court होंगे, ठीक है, उसकी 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 एड एड करेंगे, सब सुप्रीम कोर्ट की एड एड करेंगे, उसकी मदद करेंगे।
थोड़ा आगे हो जाए पीछे इलेक्शन
और यह है कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट आला तरीन अदारा है, उसकी बात क्यों नहीं मान रहा? तो इसके इससे बड़ी जो है वो जी और भी कुछ भी नहीं है जी।
लॉ एंड ऑर्डर नहीं है सर। हमारा जुडिशरी सिस्टम भी दुनिया में आप देखेंगे किस नंबर पर आ रहा है
वही एक सौ कितने नंबर तीस आपको ज़्यादा जानते हैं आप, माशाल्लाह जर्नलिस्ट हैं, एक सौ तीस बत्तीस के। इससे बड़ी परेशानी की बात और क्या होगी कि हम जो हैं वो बहुत लोग आगे चले, हम स्टैगनेंट ना होते, हम इंटैक्ट ना होते, हम पीछे तो ना जाते, आगे अगर नहीं तो पीछे तो ना जाते। हमारा मंजिल वही बात है कि मेरे मुल्क पर सेब का साया या क्या है कि तरक्की तो कदम रफ्तार तेज़ तर है और सफ़र आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है जी। तो ये आहिस्ता आहिस्ता सफ़र जा रहा है, तरक्की कोई नहीं है।
सर। हम अपने असासे बेच रहे हैं, pakistan फॉर सेल, इस तरह की भी खबरें सुनने को मिल रही है, लेकिन कभी इंडिया की तरफ से ये बात सुनने को नहीं मिली कि उसने अपने पोर्ट्स इंडिया को गिरवी रखवा दी है, सॉरी अमेरिका को गिरवी रखवा दी है, यूएई को गिरवी रखवा दी। हम अपने चीज़ें बेचने पर मजबूर हो गए हैं। अब देखें कि हमने आईएमएफ से लोन लिया, हमने आईएमएफ के अभी टेन बिलियन डॉलर्स के कर्जाई हो गए हैं सर, इसके बावजूद भी लग्जरी चीज़ें हमारे मुल्क में आ रही हैं, हमारे ब्यूरोक्रेट्स की, हमारे बड़ों बड़ों की जो हमारे सर के ऊपर हैं सर, वो अगर इस तरह से रूल्स की पामाली करेंगे, रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे, तो छोटे तबका कहाँ से करेगा?
मैं सर वही अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि यहाँ पर जिन्होंने अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है, अवाम का ख्याल रखना है, वो ख़ुद अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए रोज़ देखें आप पार्लियामेंट में कितने कवानीन कवानीन रोज़ बनते हैं। कभी कभी अवाम का देखा आपने आटा घी, ये किचन की चार पांच चीज़ें नहीं दे रहे, ठीक है ना। ये आटा घी चीनी मिर्चें, बेचारे लोग खुदकुशियों पर मजबूर हैं। तो डेली अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, एसी के लिए, ब्यूरोक्रेसी के लिए गाड़ियाँ जो है रोज़ आ रही हैं। हमने आईएमएफ से, आपने अभी कहा जी वो तरक्की क्यों इंडिया कर रहा है, हम क्यों नहीं कर रहे, कि हमने सवा अरब डॉलर लिया है हमने अमेरिका आईएमएफ से, अभी हमने अपने गाड़ियों पर लल्ले तलों में उड़ा दिया है। तो इस ये इसी में जवाब है सारी चीज़ों का कि यहाँ पर तरक्की इसलिए पीछे हो गई है कि जनाब वो जो अशराफिया है ना, वो इस अवाम को जो है ना सोचे समझे मनसूबे के तहत इसको मार रही है, मुआशी कत्ल कर रही है, समाजी कत्ल कर रही है और भूख इफलास का खुद जार ये नंग पैदा कर रहे हैं। तो ये इस इसमें ये ये सारी बातें हैं।
बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much and nice to talk with you.
तो ये कब?
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
अस्सलाम वालेकुम, नाम आपका?
वालेकुम
मोहम्मद आफ्ताब।
नवीद गुजर भाई।
ज़बरदस्त हो गया। बेसिकली बात करने का पर्पस ये है कि pakistan के अंदर से बहुत सारी न्यूज़ उठ रही हैं, बहुत सारे आर्टिकल शाया हो रहे हैं कि pakistan फॉर सेल। क्या इस किस्म के हालात हमारे आन पहुँचे हैं कि हम अपनी एशिया भी फ़रोख्त कर रहे हैं और ये ख़रीदने वाला और कोई नहीं, हमारे मुस्लिम उम्मा के अंदर यूएई और कतर शामिल है।
हमारे बंदरगाह, हमारे इस्लामाबाद एयरपोर्ट, कराची एयरपोर्ट और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको मैं गिनवाऊँ आपको तो बहुत टाइम लग जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता क्या करने जा रहे हैं हम?
बेसिकली देखें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हमारी जो इकोनॉमी में डाउनफॉल चल रहा है इस वक्त, ये एक रीज़न ये भी है मेरे मैं जो सोचता हूँ।
जी।
और दूसरे नंबर पे जो हम आईएमएफ और दूसरे जो वर्ल्ड बैंक है इस इन, इन ममालिक यानी कि जो जो ऑर्गेनाइजेशन है इनसे हम ज़्यादा शरह पे जो ले रहे हैं कर्ज़ा कर्ज़ा कर्ज़े ले रहे हैं ये भी एक वजह है कि उनकी किस्तों को रिटर्न करने के लिए हमें ये अपने सारे मुल्क की जो असासे हैं उनको दाव पे लगाना पड़ रहा है।
बिल्कुल सही, आप क्या कह रहे थे
देखें, आपके सवाल में ही मेरा जवाब है। आपने खुद ही कह दिया कि एशिया में जो चीज़ें फ़रोख्त कर रहा है, आपने बताया ना जैसे कराची बंदरगाह होगी और मुख्तलिफ़ चीज़ें होगी, इसमें कोई ढकी छुपी तो बात है ही नहीं। आपके सामने सारे हालात हैं, सरकमस्टांसिस ऐसे हैं, नो डाउट ये सारी चीज़ें जो रियलिटी पे बेस करती हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। जो हालात है, पेट्रोल रात का रेट देख लें आप, क्या कहाँ से कहाँ चले गया। कभी यही जुमला हुकूमत जो है ऐसे कहती थी कि जी ये देखे रातों रात रात की तारीख में इमरान खान ने क्या से क्या कर दिया, रेट कर दिया, लेकिन इसमें तो कोई दो ढकी छुपी बात नहीं है। ये जुमला हुकूमत है, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। फिर भी हम एक अच्छे की उम्मीद रखते हैं, वो हमें खान से है, वो इंशाल्लाह ज़रूर करेगा बेहतर।
सर? एक तरफ हम हैं, दूसरी तरफ हमारा पास्ट है, इकहत्तर में बांग्लादेश हमसे अलग हुआ। इसी तरह अगर हम बेचते रहे, मुल्क के असासे जाते रहे हमसे, तो क्या लगता है कि मुल्क हमारे हाथ में रहेगा?
देखिए, मुल्क जो है अल्लाह ताला ने कहा है कि जो उम्मीद का दामन इंसान को नहीं छोड़ना चाहिए, बेहतरी की तरफ जाना चाहिए, लेकिन बहुत सी कमियां कोताहियाँ हैं जो हमें बेहतर करनी चाहिए, लिहाजा हमें इस पर वर्क भी करना चाहिए।
जी।
Being a human, being a Pakistani, हम मेरी तो यही राय है कि हमें जिस जिस तरह जिधर तक हमारा किरदार है, हमें अपने हिस्से का दिया जलाना चाहिए, आपको अपने हिस्से का चलाना चाहिए। लेकिन हालात काफ़ी संगीन है, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है।
सर, इन हालात के अंदर हम सोचते हैं कि हम इंडिया का मुकाबला कर लेंगे, क्या हम उनका मुकाबला कर सकते हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह हम उनसे उनसे आगे हैं। बीइंग ए मुस्लिम, मुसलमान का तो एक जो जज्बा है वो काफिर से तो कहीं बेहतर है, उससे आज भी हम आगे हैं, जो मर्ज़ी हालात हों।
आपको क्या लगता है?
देखिए मैं भाई की बात से थोड़ा इख्तलाफ करता हूँ कि इंडिया जो इकोनॉमिकली हम हमसे बहुत आगे है। आपने ये देखें ये रिसेंटली उनकी एक यानी कि न्यूज़पेपर में और दूसरे आर्टिकल्स में एक बात उनकी इकोनॉमी के हवाले से आई थी कि जो इंडिया है वो दुनिया का यानी कि पाँचवा बड़ा मुल्क बन गया है।
पांचवें बड़ी मईशत है।
मईशत और दूसरे नंबर पे ये गाड़ियाँ बनाने में यानी कि उनकी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो दूसरे नंबर पे है।
हाँ जी, दुनिया में दूसरे नंबर पर है। हाँ जी,
तो ये देखें वो तो हमारा और उनका कोई कंपैरिजन नहीं मैं समझता हूँ है क्योंकि वो इकोनॉमिकली हमसे बहुत आगे हैं उनकी
फैक्ट्स ये हैं।
अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए बस, करनी चाहिए।
हाँ उनको लेकिन फिर भी भाई की बात को मैं इंडोर्स करता हूँ कि अच्छे की उम्मीद कि वो हमें दामन नहीं छोड़ना चाहिए।
हर इंसान को अपने हिस्से का जो दिया ना वो जलाता रहना चाहिए।
क्या हम मेहनत कर रहे हैं अपने हिस्से की?
अल्हम्दुलिल्लाह, हम मैं तो अपने पेशे से रिलेटेड हूँ, जो लायर हूँ, हम तो अपने हिस्से का जो दिया जला रहे हैं इंसाफ के लिए, तो दो कर रहे हैं, बकाया फिर वो आपको पता है।
सर, कभी ये न्यूज़ सुनने को क्यों नहीं मिली कि हमारा पड़ोसी मुल्क भी जा रहा है, इंडिया भी किसी को अपने बंदरगाह बेचने जा रहा है, किसी को अपना बैंक बेचने जा रहा है, कभी ये न्यूज़ हमें सुनने को क्यों नहीं मिली? आप बताइएगा ज़रा।
बेसिकली देखें, ये पीछे आपने एक देखा होगा कि पास्ट में जाएंगे थोड़ा तो ये यूएसए में pakistan का एक पीआईए के रूजवेल्ट होटल था, ठीक है ना, वो pakistan की यानी कि वो कैबिनेट में ये बिल पास हुआ कि हम उसे प्लेज करना चाह रहे हैं, हाँ ठीक है, उसे सेल आउट करना चाह रहे हैं।
हाँ जी बिल्कुल, एम्बेसी
तो ये क्या है कि ये बेसिकली यही लोग हैं pakistan के जो काली भेड़ें हैं, कुछ वही ब्रोकर बन के उधर खड़े हो जाते हैं, वो टके टोकरियाँ जो हज़ारों लाख लाखों अरबों डॉलर की जो चीज़ है वो टके टोकरियाँ जाती है। तो ये बेसिकली इनका इंटरेस्ट किसी ना किसी हद तक ज़रूर है इन चीज़ों में।
पावरफुल तो है इंडिया आखिरकार।
नहीं, पावरफुल नहीं है, pakistan पावरफुल है।
नहीं इंडिया
जज्बे को साइड पर रख के जरा होश होश लें। इसी वजह से
आप फैक्ट्स को देखें
नहीं भाई, मैं बड़े होश हवास से बात कर रहा हूँ।
फैक्ट्स फैक्ट्स पे बात करें, फैक्ट्स फैक्ट्स की बात करते हैं, फैक्ट्स पे बात करते हैं।
बीइंग ए कंपैरिजन आप
एक मिनट, हाँ, कंपैरिजन करें। अगर आप यहाँ पर जज्बाती होंगे, ये कर सर जज्बात को साइड पर, जहाँ पर जहाँ पर एक इकोनॉमी है जो 600 600 बिलियन डॉलर की एक इकोनॉमी है, एक 800 बिलियन डॉलर है जिन्होंने मांग मूंग कर लिए हैं यार किसी से।
जज्बात नहीं, जज्बात नहीं,
सर यहाँ पर हमारे पास अपनी खाने की रोटी नहीं है, तो हम कहाँ उनका मुकाबला करें?
मैंने पहले बोल दिया कि जुमला हुकूमत ने ना मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। हमें जो अच्छे की उम्मीद है वो इमरान खान से है। इंशाअल्लाह खान हमारा दोबारा वज़ीर आज़म आएगा, बेहतर की तरफ जाएंगे। यही मेरे सवाल के जवाब आ गया, बिल्कुल आ गया ना, pakistani
मेरी बात समझ में आ गई है? इंडिया हमसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप बताएं
नहीं, इंडिया देखें, अगर हम अपनी स्पिरिट की, बीइंग अ मुस्लिम, हम अपने जज्बे की बात करें तो वो चीज़ अलग है,
सर, मुस्लिम की अगर बात करेंगे हम यहाँ फैक्ट्स में बात करेंगे, यहाँ से ज़्यादा वहाँ पे है।
वो अलग है, वो अलग है। लेकिन अगर फैक्ट्स को जो इंटरनेशनली चीज़ें ऑब्जर्व की जा रही हैं उस उस हिसाब से हम उनका कंपैरिजन नहीं है हमारा इकोनॉमिकली और अदरवाइज भी।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया वकील साहब आप लोगों का टाइम देने का, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके।
कोई मसला।
Thank you so much and nice to talk with you. बहुत शुक्रिया।
हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह,
सर कैसे हैं आप? वकील साहब क्या हालात चल रहे हैं?
बस अल्लाह का शुक्र है जी, गुजारा हो रहा है।
मुल्क के मुल्क सही चल रहा है?
नहीं, मुल्क तो नहीं सही चल रहा।
सर आज एक बहुत बड़ी खबर आ गई जिसके आप सोच भी नहीं सकते, उस तरह की खबर आ गई है, pakistan फॉर सेल।
हाँ, ये तो आज से नहीं, ये तो पुरानी खबर है। आज आपको पहली दफ़ा पता चली है, जबकि हमारे इल्म के मुताबिक हम तो कब के बिक चुके हैं,
ओ क्या बिका हमारा।
हर चीज़ बिक चुकी है। जब जिस कौम का ज़मीर बिक चुका हो उसकी हर चीज़ बिक चुकी होती है, उसके पास और कुछ नहीं होता। कौम की ज़मीर होती है, कौम की एक आवाज़ होती है जिसके ऊपर हर आदमी खड़ा होता है। अगर उसकी आवाज़ ही नहीं है, उसका ज़मीर ही नहीं है, तो फिर आप जिस्म का क्या करेंगे?
सर यहाँ पर हम कहते हैं कि मुस्लिम मुस्लिम उम्मा सब एक है, मुस्लिम उम्मा जैसा कोई है ही नहीं, तो सर खरीदने वाले भी मुस्लिम उम्मा में से ही हैं, यूएई और कतर।
जी जी हम्म। सर, मुहर्रम का महीना चल रहा है तो मैं एक बात कहना चाहूँगा। इमाम हुसैन के मुकाबले में कौन थे? सिर्फ मुझे इतना बता दे कि उसके मुकाबले में कौन थे।
बस इतना सा मेरा मेरा जवाब इतना ही है कि उस अगर इमाम हुसैन के मुकाबले में मुसलमान हो सकते हैं तो हम तो कुछ भी नहीं हैं, तो हमारे मुकाबले में भी वही हैं। जब तक हम अपने ज़मीर की आवाज़ नहीं सुनेंगे, इस मुल्क को इस्लाम के मुताबिक जिसके लिए हमने बनाया है कि pakistan का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उस पर लेके नहीं आएंगे तब तक बाकी सारी चीज़ें बेमानी हैं।
सर
अगर हमने सिर्फ खुराक पे रहना है, जीने के लिए रहना है, तो वो तो जानवर भी रहते हैं सर। इंसानों में और जानवरों में कुछ फ़र्क होना चाहिए।
सर फिर हम कहते हैं कि हमने मुकाबला करना है इंडिया से।
<laughs> सर इंडिया का मुकाबला छोड़ दें, हवाई बातें मत करें सर।
सर यहाँ पर मैं यकीनन कह सकता हूँ, सर आप थोड़ा सा आगे आएंगे, एक मिनट आइएगा, एक मिनट एक मिनट।
हम्म।
सर क्या लगता है कि आपको हम इंडिया का मुकाबला कर सकते हैं?
जी जी
सर देखें, हमारी फ़ौज में ताकत बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमारे pakistan में मुनाफिक बहुत ज़्यादा है।
तो क्या मुकाबला कर सकते हैं?
मुकाबला हमारी फ़ौज जो है इतने जज्बे वाली है, हमारे pakistan मुसलमान में इतना जज्बा है कि हम मुकाबला कर सकते हैं। इंडिया कुछ नहीं है हमारे लिए, लेकिन मुनाफिक हमारे ऊपर बैठे हैं।
सर क्या मुकाबला किस सेंस में कर सकते हैं? आपने कहा आर्मी के लिहाज से, तो सर आर्मी उनकी डबल है हमसे। अगर आप बात करेंगे वेपन्स, वेपन उनके अगर मईशत के रिलेटेड भी नहीं कर सकते।
नहीं नहीं, तो जो पहले हुआ था अपना अपना
जंग हुई हुई थी पैंसठ की।
जंग जंग हुई पैठ वाली, तो क्या pakistan उनसे हारा था? शहीद हो गए थे, लेकिन pakistan उनसे मुल्क नहीं दिया था।
सर सच्चाई बताएं अब इन्हें।
जी जी सर, हकीकत ऐसे ही है, हम जज्बे से लड़ते हैं, हम तलवारों से नहीं, हमारे जज्बा है। अगर हम उनसे वेपन में कम हैं, तादाद में कम हैं, तो सर मुसलमान हर जगह में तादाद में कम हुए हैं। 313 से लेके सलाहुद्दीन अयूबी देख लें।
सर आप उनका मुकाबला करने पे आप उनकी बात कर रहे हैं सर, जहाँ जहाँ से सर एक मिनट सर, जहाँ से इस्लाम की शुरुआत हुई सर, उनमें उनके अंदर ईमानदारी भी हमसे ज़्यादा थी सर।
लेकिन जज्बा सर, जज्बा हम्म। सर तो मैंने पहले कहा था हमारे पास ज़मीर ही नहीं है।
अगर
आज ज़मीर आ जाए, आज हमारे अंदर जज्बा वापस आ जाए, तो सर आप छोड़ें, इंडिया छोड़ें, किसी दुनिया का बड़े सा बड़ा मुल्क, बड़ी से बड़ी आर्मी ले आए, हम हम लड़ सकते।
जज्बे की बात कर रहे हैं, वहाँ पर हमसे ज़्यादा मुस्लिम्स हैं,
बिल्कुल है, बिल्कुल है,
तो सर वो अपने मुल्क को डिफेंड नहीं करेंगे?
बिल्कुल डिफेंड करेंगे। तो सर अल्लाह ताला क्या काफरों का अल्लाह ताला नहीं है? सिर्फ मुसलमानों का अल्लाह ताला है? ये किस किताब में लिखा है कि सिर्फ मुसलमानों का अल्लाह ताला है? सर अल्लाह ताला हर उस बंदे का है जो ईमान पे है, जो ईमानदारी पे है, जो झूठ नहीं बोलता, जो रियाकारी नहीं करता, अल्लाह हर उस बंदे का साथ देता है।
चाहे वो जो भी है, चाहे जो भी मतलब हो,
मतलब जो मर्जी हो। आज ये चीज़ें छोड़ दें, हम दुनिया में टॉप में आ सकते हैं। जब तक ये चीज़ें नहीं छोड़ेंगे, मुकाबला छोड़ें हम उनसे, हम तो भीख मांगे लोग हैं सर। कोट पहन लिया लेकिन भीख मांगते हैं, वजारतें ले लेती हैं, भीख मांगते हैं। ये आदत जब तक दुआएं करते हैं जलजला आ जाए, दुआएं करते हैं सैलाब आ जाए, क्यों बाहर से डॉलर आएंगे? जब तक ये चीज़ नहीं छूटेगी सर हम कैसे तरक्की करेंगे?
सर यहाँ पर एक बात यह है कि हमारे मुल्क बेचा गया, एक एक चीज़ को हमसे छीन ली गई और हमारे अपनों को बेचा गया, तब तक हम क्या सो रहे हैं?
हम्म, बिल्कुल सर, और सोना है, अभी और सोना है हमने। जब तक हमारी हर चीज़ नहीं बिकेगी, अभी कुछ चीज़ें बाकी हैं। अभी डार साहब का बयान सुना होगा कि हमारे इतने एसेट्स हैं, एसेट्स हैं, क्या मतलब है कि उनको बेचना है? अगर आपके एसेट्स हैं तो उनसे कमाई करें, उनको बेचे मत यार।
सर एक मिनट, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा, थोड़ा आगे आइएगा।
हम्म।
सर हम इतने अगर स्ट्रॉन्ग होते तो इकहत्तर में देखें क्या हुआ हमारे साथ। इकहत्तर में हमसे बांग्लादेश हमारा छीन लिया गया और हमारे तिरसठ तिरसठ हजार फौजी।
ज़्यादा देंगे सर सर।
सर एक मिनट, आप, आप सर एक मिनट जी।
सर देखे, उसमें अमेरिका भी शामिल था, उसमें और ममालिक शामिल थे, हमारे साथ सिर्फ अपना वो था इंग्लैंड था।
दूसरों के बंदूक कंधे पर बंदूक नहीं चलती सर, हम अपना बताएं कि हम कितने पानी में थे।
लेकिन हमारे, मैं वही कह रहा हूँ कि हमारे मुनाफिक लोग बीच में शामिल थे ना बेचने वाले। बांग्लादेश,
मतलब हमारा कोई कसूर नहीं था उसमें, हमारी कोई कोई।
बांग्लादेश हमारे।